दोस्त अपनी पूरी इमानदारी के साथ बताना दिन में कितनी बार हिलाते हो अगर तुम्हारी तरह सहीद भगत सिंग, चंद सेखर आजाद और महत्मा गांधी यह लोग भी यही करते ना तो सोचो देश का क्या होता वह लोग दिन रात इसी लिए संगर्स कर पाए क्योंकि उन्होंने अपने वीरे को बचा के रखा और अपनी सारी सक्ती देश को आजाद कराने में लगा दी और तुम लोग इंट्राग्राम की हसीनाओं को देखते देखते गूगल पर गंदे वीडियो देखने लगते हो तुम्हें खुद को भी पता नहीं चलता और तुम मानो एक बात तो बिलकुल पक्की है कि अगर एक बार तुमने गंदी वीडियो देख लिये तो फिर तुम खुद को मैथून करने से नहीं रोक सकते और सच बता रहा हूं मैं तुम्हें ऐसे हजार एक्जामपल दे सकता हूं जिनोंने अपने वीरे को बचा कर दुनिया को बहु से पता की एपल के फाउंडर इश्क्यू जोब्स ने वीर को ट्रांसम्यूट करके एपल जैसी कमपनी खड़ी कर दी आपके इस सवाल का जवाब मुझे मिला नेपोलियन की बेस्ट इंटरनेशनल सेलर बुक में ठिंक एंड ग्रोरिच इस किताब को लिखने में करीब 20 साल का समय और रिसर्च लगी किताब को लिखने से पहले करीब 500 अमीर लोगों से पूछा गया की उनके अमीर होने का सिक्रेट क्या है तो सभी लोगों ने बहुत सारे आंसर दिये लेकिन एक बात सब के अंदर कौमन थी और वह थी आपके वीर का ट्रांसम्यूट अगर अभी आपको मेरी बात समझ नहीं आई तो मैं आपको सुद्ध हिंदी में समझाता हूँ रात के समय में आपके पास केवल दो ओप्सन होते हैं या तो अच्छी तरह से आराम कर लो ताकि अगले दिन फूल एनरजी के साथ काम कर जखो या फिर रात को हिला कर अपने वीर को बाहर निकाल के अगले दिन किसी मरे हुए इंसान की तरह पड़े रहो अगर तुम्हें जिन्दगी में कुछ नहीं करना है तो फिर तुम दिन रात गंदे वीडियोज देखो और अपनी सारी अंदर की एनरजी बातरूम में बहाते रहो लेकिन अगर जिन्दगी में कुछ करना ह अपने पैरों पर खड़े होना है, अपने माबाप के सपने को पूला करना है, जिनोंने तुम्हारे लिए खून पसीना एक कर दिया, तो फिर आज की यह विडियो सिर्फ तुम्हारे लिए है, अगले पांच मिनट बाद जब यह विडियो खतम होगा, तो तुम पूरी तरह स तो उस से बदल चुके होगे, तुम्हें समझ में आएगा कि, जिस वीरे को तुम रोज बात्रों में निकाल देते हो, वह कितना किम्ती है, उस वीरे को ट्रांसम्यूट करके, तुम भी अपनी जिन्दगी में जंडे गाल सकते हो, बड़े बड़े इंट्रेस इकजाम निकाल सकते हो, बड़े बड़े काम कर सकते हो, दिन रात मेहनत करके लाखो करोणों रूपए कमा सकते हो, बस गुगल पर कभी भी गंदे वीडियो सर्थ मत करना, चाहे जितना भी मन करें, लेकिन मैथुन मत करना, और अगर लगे कि अब रहा नहीं जा रहा है, और किसी भी समय वीरे बाहर आ सकता है, तो तुम घर से निकल के बाहर या बाजार चले जाओ, जब भी ऐसे गंदे ख्याल आएं, तो अकेले मत रहना, वरना खुद को रोकना मुश्किल हो जाता है, इसी टॉपिक को लेकर, एक बार किसी ने स्वामी स्वामी दयानंद सरस्वती से पूछा कि क्या उनके मन में कभी गंदे विचार आते हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती ने कहा कि वे खुद को इतना बिजी रखते हैं, कि इस तरह की बातें सोचने का टाइम नहीं मिलता, और यही राज है, सकसिछफुल लोगों का यह लोग दिन रात इतने बिजी रहते हैं, कि उन्हें हिलाने का टाइम ही नहीं मिलता है, और एक बात तो बिलकुल पक्की है, कि जब आप दिन रात बिजी रहेंगे, और काम करेंगे, तो आपकी सफलता पक्की है, क्योंकि इतना ज्यादा काम करने के बाद, आप उन लाखों लोग पर हसीनाओं की होट फोटोज को देखकर अपना वीरे निकाल देते हैं इन पागलों को तो यह भी नहीं पता कि जिस वीरे को आपने दो मिनट के मज़े के लिए कचिरा समझ कर फेक दिया है वह बनता कैसे है हमारी बोडी उन चीजों को पहले बनाती है जिनके बिना सरीर काम नहीं कर सकता जैसे जब हम खाना खाते हैं तो बोडी सबसे पहले कार्बो हाइट्रेट, प्रोटीन, वसा और खरनीज लवन जैसी चीजे बनाती है क्योंकि इनके बिना बोडी नहीं रह सकती यह सब चीजे पूरी हो जाने के बाद बोडी में भोजन का जो रस बचता है उ बोडी को हपतो हपतो का टाइम लग जाता है मतलब वीरे की एक बूंद रक्त की सो बूंदों के बराबर होती है इसलिए अगली बार जब भी हिलाने का मन हो तो इस बात को ध्यान में जरूर रखना और अब बात करते हैं बेनिभेट्स और ब्रहमचेर की पूरी रिसर्च क करने के बाद यह बात कह रहा हूँ कि अगर तुमने एक महीने तक मैं तुन नहीं किया तो तुम्हारी बोडी में एक अलग लेवल की ही एनरजी महसूस होगी तुम अगर किसी दिन खाना पीना भी नहीं खाओगे तो तुम भी एनरजिटिक रहोगे तुम्हारे चेहरे पर एक अलग ही तेज आने लगेगा तुम्हारी एनरजी लोगों को अट्रेक्ट करेगी लोग तुमसे मोटिवेट होने लगेंगे तुम्हे जानकर थूड़ी हैरानी जरूर होगी लेकिन यह सच बाते हैं कि स्वामी विवेकानंद के चेहरे का वह जोर एनरजी देख कर कम हो जाता है यह बात आपने भी मैसूस की होगी जिस दिन आप हिलाते हो और किम्ती विरे को निकाल देते हो उस दिन आपको बहुत ही सरमिंदगी मैसूस होती है और आपके अंदर पहले जैसा तेज नहीं होता है क्योंकि हमारे साथ चक्रों में से जो सबसे नीचे का चक् वह हमें creative floor में ले जाता है, मतलब हमारा focus increase करता है और जब आप किसी दूसरे तरीके से अपना वीरे निकाल देते हैं तो हमारा creative focus कम हो जाता है और आपने भी notice किया होगा कि जब आप वीर को निकाल देते हैं तो हमारा मन किसी काम में नहीं लगता meditation अब आप सोच रहे होंगे भला हिलाने से meditation का क्या connection है दरसल आपने देखा होगा कि जितने भी ध्यान करने वाले लोग होते हैं उनका खुद पर control होता है वह किसी भी तरह की वीरे निकालने की activity से दूर रहते हैं क्योंकि जिस इंसान के दिमाग में गंदे विचार आएंगे वह इंसान कभी भी meditation नहीं कर पाएगा और अब मैं आपको जो बताने वाला हूँ उससे सुनकर आपके होस उड़ जाएंगे एपल कमपनी बनाने से पहले इस टू जॉप्स इंडिया आये थे और नीम करोली बाबा से meditation सीखा था उनका मानना था कि तब तक कुछ बड़ा create नहीं कर सकते जब तक आप अंदर से सांत नहीं होते आज हम लोग जो भी एपल के फोन और मैक बुक चला रहे हैं उसका पूरा credit इस्टिव जॉप्स को जाता है और इस्टिव जॉप्स ने भी अपने अंदर की energy को कंट्रोल में रख कर इतिहास रच दिया imagination कलपना एक ऐसी चीज है जिसने इंसानों को चांद तक पहुचा दिया मसहूर बॉक्सर मुहमद अली और स्वामी विवेका नंद इसके सबसे बड़े उधारण हैं मुहमद अली लगातर 9 महीने अपने वीरे को बचा कर रखते थे और fight करते समय उनके दिमाग में चल रहा होता था कि सामने वाले बॉक्सर का पंच कैसे करना है कोई बंदा इतना फोकस तभी कर सकता है जब वह पूरी तरह अंदर से सांत होकर लगातार 12 साल तक ब्रह्मचरे का पालन करने से आपके अंदर कलपना की एक आदभुत सक्ति आ जाती है जो स्वामी विवेकानंद के अ कह जाने वाले अलबर्ट आइंश्टीन भी कहा करते थे कि imagination is more important than knowledge मतलब कलपना सील होना ज्यानी होने से आधिक प्रभाव साली होता है और ब्रह्मचर का पालन करने से हमारी imagination पावर बढ़ती है और final में जाते जाते बस इतना ही कहूंगा कि यार रोज रोज मैतुन करने से तुम जिन्दगी में कुछ उखार नहीं लोगे बलकि एक अगर इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना फिर से लोटेंगे एक नई motivational वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद